एडजस्टमेंट नंबर कौन सा ये? Adjustment number 16। Adjustment number 16, loss by fire. अब लॉस बाय फायर में देखा जाए तो when goods are not insured, सबसे पहले लॉस बाय फायर क्या है? लॉस बाय फायर तो देखो बहुत सारे आइटम पे हो सकता है, बिजनेस का मशीनरी में, मशीनरी फर्नीचर हो जाए या बिजनेस में कोई आग लग जाए, लेकिन हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ है स्टॉक से रिलेटेड। स्टॉक से रिलेटेड लॉस बाय फायर होगा, उसी का कंसेप्ट हम यहाँ पे करेंगे और कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ क्या है हमारा स्टॉक रहेगा। लॉस बाय फायर में अब क्या, कई बार क्या होता है, हर एक बिजनेसमैन अपने शॉप का स्टॉक का इंश्योरेंस करवा लेता है। तो इंश्योरेंस करवाने से क्या बेनिफिट होता है कि अगर मेरा कोई नुकसान होता है तो उस नुकसान की भरपाई इंश्योरेंस कंपनी कर देता है। जैसे कि आपने सुना होगा मोबाइल फ़ोन का इंश्योरेंस, जिसके अंदर क्या होता है आपको बेनिफिट मिल जाता है। मोबाइल फ़ोन के बाद अगर मैं दूसरी बात करूँ तो बाइक का इंश्योरेंस, कार का इंश्योरेंस, अगर कोई, कोई हैपनिंग हो जाता है तो मिल जाता है। लेकिन अब हमारे पास तीन सिचुएशन है। अगर लॉस बाय फायर की बात करूँ, या तो सामान का इंश्योरेंस होगा या फिर सामान का सॉरी सामान का इंश्योरेंस नहीं होगा या फिर सामान का इंश्योरेंस होगा। ये समझ में आ रहा है? तो सामान का इंश्योरेंस होगा और नहीं होगा, इसके बाद हम क्लेम की बात करते हैं। क्लेम क्या होता है हमारा, जनरली इंश्योरेंस कंपनी हमें पूरा का पूरा पैसा नहीं देती। कई बार आप फ़ोन का इंश्योरेंस करवाओ, पूरा बोलेगा कि आपका इंश्योरेंस में है, पूरा ठीक करवा लो, फिर बोलेगा सौ रुपये सर्विस चार्ज देना पड़ेगा या जीएसटी देना पड़ेगा, जो भी वो बोलेगा वहाँ पे। तो हमने कई बार देखा है कि जब कभी भी हम गुड्स का इंश्योरेंस करवाते हैं तो कई बार पूरा पैसा मिल जाता है। जैसे कि मान लो सपोज that अभी आपने न्यू न्यू प्रोडक्ट खरीदा है और अभी के अभी वो डिस्ट्रॉयड हो जाए तो पूरा पैसा मिल जाता है, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता है तो वो टाइम के हिसाब से कुछ पैसे कम या ज़्यादा दे देगा। तो लॉस बाय फायर में हम गुड्स की बात कर रहे हैं। मान लो कोई दुकानदार चार गुड्स लेके आया या चार शर्ट लेके आया अपने दुकान में, चार शर्ट में से तीन शर्ट अगर डिस्ट्रॉयड हो जाता है तो मैं लेके कितना आया, खरीद के कितना आया, चार। तीन शर्ट जल गए तो मेरे पास बचा कितने, एक, यानी मेरा परचेज कम हो गया। परचेज पहले कितना था हमारा, चार था, अब एक जैसे ही शर्ट जल गया मैं बोलूँगा यार पर तीन जैसे ही जल गया मैं बोलूँगा कि मेरे पास तो एक ही शर्ट बचा हुआ है। तो हर एक केस में जब गुड्स का इंश्योरेंस नहीं होगा तब भी हमारा कम क्या होगा, परचेज, और इंश्योरेंस होगा तब भी क्या होगा, कम पर, परचेज। एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने सपोज करो एग्जाम्पल लिया कि मेरा गुड्स कॉस्टिंग हजार रुपए का यहाँ डिस्ट्रॉयड हो गया, इंश्योरेंस नहीं करवा रखा था, तो क्लेम कितना मिलेगा बताओ, जीरो। मेरा गुड्स डिस्ट्रॉयड कितना हुआ यहाँ पे, हजार रुपए का, मैंने इंश्योरेंस करवाया ही नहीं, तो क्या मुझे इंश्योरेंस क्लेम मिल सकता है? नहीं मिलेगा, जीरो। तो मेरा लॉस जो है यानी प्रॉफिट एंड लॉस, ये लॉस होगा और लॉस कितने का होगा, एक हज़ार रुपए का। लॉस कितना हो गया हमारा? किसी को इसमें डाउट? अब इसकी एंट्री कहाँ कहाँ पोस्ट करेंगे? दो जगह एंट्री जाएगी इसकी, एक तो लेस फ्रॉम परचेज और एक आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड, अमाउंट हजार रुपए और हजार रुपए, क्योंकि इसका इंश्योरेंस नहीं था, लॉस बाय फायर तो कितना हुआ हमारा हजार, तो परचेज कितने से कम कर देंगे हजार रुपए से। और दूसरी एंट्री, क्योंकि सारा का सारा नुकसान है तो उसे नुकसान को कहाँ दिखाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस में, तो प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर मैंने यहाँ दिखा दिया। अगली एंट्री, ये इसमें कोई डाउट? अगले में मैंने बोला है कि goods are insured and full claim receive, यानी जितने का सामान हमारा जला वो सारा पैसा मिल गया। तो ऐसे केस में बता सकते हो क्लेम कितना होगा, इस केस में मैं कितना लिखूँगा, हजार। नाउ प्रॉफिट एंड लॉस बताओ, कोई प्रॉफिट नहीं कोई लॉस नहीं। और अच्छा एक बात और, इंश्योरेंस क्लेम जब कभी भी होता है कैसे मिलता है, जैसे आपके मान लो दुकान में कोई आग लग जाता है, फिर आप इंश्योरेंस एजेंट को फोन करोगे कि सर मेरे दुकान में आग लग गया, मैंने इंश्योरेंस करवा रखा था, इस इस तारीख का ले रखा था और ऐसे ऐसे था। अब इंश्योरेंस एजेंट आएगा, एजेंट और उनके सारे सर्वे करेंगे कि भाई किस तरीके से लगा, उसके बाद वो एक आपको बोल देंगे ठीक है आपको सत्तर परसेंट या पूरा पैसा मिल जाएगा, चिंता मत करो, ये बोल के चले जाएँगे। और फिर उसके बाद कुछ टाइम के बाद तीन महीने चार महीने बाद आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा, इस तरीके से रहता है। तो इंश्योरेंस क्लेम बहुत उसी टाइम नहीं मिलता, थोड़े टाइम के बाद मिलता है। तो आज नहीं तो कल मिल जाएगा, तो मेरे लिए क्या है, एसेट्स है। इंश्योरेंस क्लेम जब कभी भी होगा तो बैंक में पैसा नहीं आएगा, हम क्या मान लेंगे उसको, एसेट्स, थोड़े दिनों बाद वो मिल जाएगा। यहां पे देखो दो एंट्री करेंगे हम, दो एंट्री कहां कहां करने वाले हैं। सबसे पहले लेस फ्रॉम, मानते हैं कि इंश्योरेंस क्लेम मिला लेकिन लेस फ्रॉम परचेज तो करेंगे ही, क्योंकि परचेज तो अल्टीमेटली कम हुआ। जैसे चार शर्ट था, हमारे तीन शर्ट जल गए, तो इंश्योरेंस मिल रहा है तो क्या शर्ट नहीं जला, जला तो है ही है। सेकंड एंट्री, क्या मेरा नुकसान है? नहीं है, नुकसान तो नहीं है, तो सारा का सारा एंट्री पता है कहां चले जाएगा हमारा, बैलेंस शीट में, किस साइड में, एसेट साइड में। और एसेट साइड में किस नाम से, इंश्योरेंस क्लेम। ये देखो, कोई डाउट इसमें? इस वाले कॉन्सेप्ट में इंश्योरेंस था हमारे सामान का? नहीं था, तो नुकसान कितना हुआ, फुल्ली। इस वाले केस में इंश्योरेंस था, था, लेकिन क्लेम कितना मिला, पूरा, तो नुकसान कितना हुआ? जीरो। अब देखो थर्ड केस बनता है इसका। थर्ड केस में क्या है, when goods are insured and partly claim. Partly का मतलब है कि जितने का मेरा माल जलेगा वो पूरा पैसा ना मिलके उसका थोड़ा सा हिस्सा मिल जाए, 90% हो सकता है, 70% हो सकता है, 30% हो सकता है, वो डिपेंड ऑन हमारा इंश्योरेंस कंपनी किस तरीके से टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड करा हुआ है। पहले मान लो हमारा इंश्योरेंस क्लेम है, इंश्योरेंस क्लेम है 700 रुपए का, तो क्या मेरा कोई नुकसान हुआ? प्रॉफिट एंड लॉस में कितने का लॉस हो गया? 300 रुपए का। अब तीन जगह एंट्री जाएगी इसकी, तीन जगह एंट्री। सबसे पहले बताओ लेस फ्रॉम परचेज कितने अमाउंट से होगा? परचेज, परचेज कितना कम होगा? डिस्ट्रॉयड तो पूरा ही हुआ, पूरे 1000 रुपए से। इसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में अमाउंट कितने जाएगा, और पता है किस नाम से लिखेंगे? लॉस बाय फायर। परचेज में से किस नाम से माइनस करेंगे? Loss by fire. Balance sheet में, बैलेंस शीट के कहां जाएगा हमारा? एसेट साइड में। पता है कितने अमाउंट जाएगा? 700 रुपए एसेट साइड में चले जाएगा। तो टोटल मैं केसेस अगर बताऊं तो इंश्योरेंस के ऊपर लॉस बाय फायर के ऊपर तीन केसेस है, या तो इंश्योरेंस होगा या इंश्योरेंस नहीं होगा। अगर इंश्योरेंस नहीं हुआ तो सारा का सारा नुकसान है, इंश्योरेंस हुआ तो दो केसेस है, या तो फुल क्लेम मिलेगा या तो पार्टली मिलेगा। अगर फुल क्लेम मिला तो नुकसान नहीं है, सारा कहाँ चले जाएगा? एसेट्स में। अगर पार्टली मिला तो जितना नुकसान है वो जाएगा पी एंड एल में, जितना हमें मिलने वाला है वो जाएगा एसेट्स में। और तीनों केसेस में जितने का गुड्स हमारा डिस्ट्रॉयड होगा वो तीनों परचेज में से हमारा क्या हो जाएगा? माइनस। अब देखो एग्जामिनर थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए जो सामान जला है उसका मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस दोनों दे सकता है। मान लो वो देता है मार्केट प्राइस, जो मेरा तीन शर्ट जला है मार्केट प्राइस मैंने सपोज दैट बताया आपको कि हजार रुपए है एंड कॉस्ट प्राइस सपोज इस वाले एग्जांपल का नहीं, चलो मार्केट प्राइस 1100 कर देते हैं और कॉस्ट प्राइस 1000 है। तो हमेशा याद रखना इसमें विच एवर इज लोअर वाला कॉन्सेप्ट नहीं आएगा, इसके अंदर ऑलवेज आएगा cost price. Whichever is lower वाला कॉन्सेप्ट सिर्फ एक जगह पे है, क्लोजिंग स्टॉक। ड्राइंग के केस में अगर cost price, free sample distribution के केस में कॉस्ट प्राइस, चैरिटी के केस में कॉस्ट प्राइस और लॉस बाय फायर के केस में भी हर जगह पे कॉस्ट प्राइस होगा। मार्केट प्राइस व्हाटएवर कुछ भी हो हमें उससे लेना देना, लेकिन क्लोजिंग स्टॉक के केस में विच एवर इज लोअर देखा जाएगा। ठीक है, अब नोट करिए एक बार ये लॉस बाय फायर का कॉन्सेप्ट।